हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि आप सभी ठीक होंगे। मैं Kavita Chaudhary स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल study material पे। सो फ्रेंड, जो हमने प्रीवियस क्वेश्चन सीरीज स्टार्ट की थी आपकी सभी सब्जेक्ट की HTET 2022 के लिए, उसी की नेक्स्ट वीडियो लेके आई हूँ। आज की इस वीडियो में कंप्लीट Haryana GK करने वाले हैं। जितने भी Haryana GK में क्वेश्चंस पूछे गए हैं PRT, TGT, PGT लेवल के, सभी के क्वेश्चन रहेंगे। तीनों ही लेवल के बच्चे देख ले भाई, मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास है। जितना ज़्यादा आप प्रीवियस क्वेश्चन की प्रैक्टिस लगाओगे, जितना ज़्यादा आप चीज़ों का रिवीजन करोगे, ठीक है, इससे आप एनालाइज कर पाओगे। क्वेश्चंस लगाने से एनालाइज होता है कि आपको अभी किस टॉपिक से किस सब्जेक्ट में आप वीक हैं, कहाँ से आप गलतियाँ कर रहे हो, ठीक है, उनमें आप सुधार कर सकते हो। लास्ट टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस लगाइए, इसीलिए हमने ये सीरीज स्टार्ट की है। यहाँ पे आपको बहुत सारे प्रीवियस क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, सभी सब्जेक्ट की क्लासेस आ रही हैं। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, लाइक कर देना, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स अपने फ्रेंड्स में शेयर कर लेना। तो चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करें हैं। Haryana GK के क्वेश्चन है भाई, प्रीवियस क्वेश्चन से सारे ही। देखो फ्रेंड्स किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। फर्स्ट जो क्वेश्चन रहेगा भाई आपका है, हरियाणा साहित्य अकादमी के बारे बारे में अधोलिखित कथनों को पढ़िए, ठीक है। मुख्यमंत्री अकादमी के अध्यक्ष के रूप में कार्य करते हैं। हरिगंधा अकादमी की पत्रिका है, आपको एक कूट चुनना है, ठीक है। यहाँ से जो ये आपके कथन दिए हैं इनके हिसाब से आपको निष्कर्ष निकालना है। केवल कथन एक या दो सही है, ठीक है, केवल एक सही है या फिर दो सही है, नहीं तो एक नहीं दो या फिर दोनों कथन सही है। देखिए जो इसका आंसर रहेगा वो रहेगा दोनों ही कथन सही हैं। जो मुख्यमंत्री होता है अकादमी के अध्यक्ष के रूप में कार्य करता है, भाई बिल्कुल करता है, सभी को पता होगा, ठीक है, अकादमी अध्यक्ष के रूप में मुख्यमंत्री कार्य करता है, ठीक है। हरिगंधा अकादमी की पत्रिका है, सबने पढ़ा होगा, हरिगंधा क्या है, अकादमी की पत्रिका है। दोनों ही ऑप्शंस यहाँ पे ठीक हो जाएंगे। ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं करेंगे भाई चीज़ों को, क्योंकि एक्सप्लेन ऑलरेडी कर रख कर रखी है, ठीक है। डेढ़ घंटे की वीडियो डाली थी, बहुत अच्छे से एक एक क्वेश्चन डिटेल में कर रखा है। एक क्वेश्चन से चार से पांच क्वेश्चन हमने निकाले हुए हैं। डेढ़ घंटे की क्लास है, कंप्लीट Haryana GK का निचोड़ है, HTET ओरिएंटेड क्लास है भाई। अगर आप करते हो तो सात आठ नंबर आपके इजीली बन जाएंगे, क्योंकि एक दो क्वेश्चन आपके करंट से पूछे जाते हैं, तो करंट करंट अफेयर्स भी कर ले, ठीक है, तो उससे आपके कवर हो जाएंगे। यहाँ पे सुपर फास्ट रिवीजन रहेगा सभी प्रीवियस क्वेश्चंस का, इससे आप एनालाइज कर पाओगे, ठीक है, आप कितने क्वेश्चंस निकाल पा रहे हो, कितने क्वेश्चंस नहीं निकाल पा रहे हो। जिसने वीडियो नहीं देखी है जाके देख लेना। पंचवटी नामक तीर्थ स्थल हरियाणा के कहाँ पर स्थित है? पंचवटी नामक तीर्थ स्थल के बारे में पूछा है। पलवल में है, अंबाला में है, हथीन में है, बल्लभगढ़ में। देखिए फ्रेंड्स जो ये पंचवटी नामक तीर्थ स्थल है वो पलवल में है, ठीक है। उसके बाद चलते हैं चिंकारा प्रजनन केंद्र किस जिले में स्थित है? चिंकारा प्रजनन केंद्र <clears throat> Kaithal में है भाई, पंचकुला में है, हिसार में है, भिवानी में है। बताइए चिंकारा प्रजनन केंद्र जो है आपका भिवानी में हो जाएगा, ठीक है।
निम्नलिखित को सम्मिलित करना है भाई आपको, इस तरह का भी क्वेश्चन आता है Haryana gk का HTET के एग्जाम में, ठीक है। एक बता दूं आपको फ्रेंड्स, ये पैटर्न इस तरह से कूट वाला जो किया था ना, एक इस तरह से पैटर्न आता है, एक सही है दो कथनों में देखकर इस तरह से आपको जो है ये कूट सम्मिलित करने पड़ते हैं। तो इस ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, क्वेश्चन में तीन से चार चार क्वेश्चंस मिला लिए जाते हैं, ठीक है। नंबर दस की आएगी Haryana gk, लेकिन क्वेश्चन जो है ज़्यादा बन जाएंगे आपके। बीरबल का रंग महल, ठीक है, बताइए बीरबल का रंग महल इन जिलों में जो यहाँ पे जिले दिए हुए हैं, स्थान दिए हुए हैं, इनमें से एक जगह पे है। आध्यात्मिक का बताना है, आध्यात्मिक संग्रहालय चोर गुंबद सोहना, बताइए इसका राइट आंसर क्या रहेगा। देखो 84 का जो बनेगा वो है बी। कैसे बनेगा भाई, ए का सभी को पता है, जो बीरबल का रंग महल है यमुनानगर में है ना, कहाँ पे है बीरबल का रंग महल? यमुनानगर में, और यमुनानगर को पेपर सिटी भी कहा जाता है। आध्यात्मिक संग्रहालय भाई सभी को पता है पानीपत में है आध्यात्मिक संग्रहालय, ठीक है। उसके बाद चोर गुंबद, चोर गुंबद जो है आपका भाई ये आपका नारनौल में हो जाएगा इस तरह से। सोहना का किला सभी को पता है, गर्म पानी के चश्मे के नाम से, ठीक है, प्रसिद्ध है सोहना का किला, तो ये आपका गर्म पानी का चश्मा भी यहीं पे हो जाएगा गुरुग्राम में, ठीक है। ये इस तरह से आपका कूट रहेगा, बी नंबर आपका ठीक रहेगा। उसके बाद चलते हैं फरवरी 2021 में आयोजित छत्तीसवीं राष्ट्रीय जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप में हरियाणा राज्य ने कितने स्वर्ण पदक जीते? तेरह जीते, अठारह जीते, इक्कीस जीते, चौबीस जीते। 2011 में जो आयोजित हुई थी, ठीक है, 2021 में, सॉरी 2021 में जो आयोजित हुई थी, ये करंट का क्वेश्चन है भाई, ठीक है, लास्ट ईयर पेपर का है, तो करंट का क्वेश्चन होगा, इसलिए दो से तीन क्वेश्चन आपको करंट अफेयर से मिलते हैं, ठीक है। तो, आ, तो वो कर लेना भाई अपनी करंट अफेयर्स, ठीक है। आपकी सात से आठ नंबर की Haryana gk मैंने करवा रखी है। सीटी के लिए भी मैंने बहुत सारी क्लासेस डाली थी जिसमें मैंने पाँच हज़ार प्लस क्वेश्चन की सीरीज स्टार्ट की थी। तो अगर आपके पास टाइम है, आपको एडवांस करना है तो वहाँ से कर लेना, लेकिन मैंने एक वीडियो में कंप्लीट निचोड़ लिया ओवरऑल, मैंने वहाँ पे एक्सप्लेन की हैं चीज़ें। अगर आप समझते हो, कॉन्सेप्ट को क्लियर करते हो तो आपके क्वेश्चन जरूर बनेंगे। बहुत हेल्पफुल वीडियो है भाई, ज़रूर वॉच कर लेना। तो यहाँ पे जो आपका आंसर रहेगा एट्टी फाइव नंबर का वो हो जाएगा सी, ठीक है, इक्कीस है, इक्कीस स्वर्ण पदक जीते थे। उसके बाद चलते हैं छियासी, एट्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, छियासीवा, निम्नलिखित में से कौन हरियाणा के सर्वाधिक अवधि के लिए राज्यपाल रहे? सभी को पता होगा, ठीक है, बिल्कुल रटवा रखा भाई क्वेश्चन। बी एन चक्रवर्ती, ठीक है, ए ए आर किदवई, जगन्नाथ पहाड़िया, कप्तान सिंह सोलंकी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी एन चक्रवर्ती। सबसे ज़्यादा सर्वाधिक अवधि राज्यपाल की रही थी इनकी, बी एन चक्रवर्ती की। उसके बाद चलते हैं एट्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है आपका, <clears throat> निम्नलिखित में से कौन सा आ, कौन सा या फिर कौन से युग्म सही हैं, निम्नलिखित में से बताना है। तो आपको कूट चयन करना है ऊपर जो आपको दिए गए हैं कथन इनके अनुसार। तो राज्य पशु जो भाई आपका राज्य पशु है जो काला हिरन ही होगा, ठीक है, ये बिल्कुल ठीक है भाई, यहाँ पे 87 नंबर कर रहे हैं। उसके बाद भाई आपका सरस्वती वन्य जीव अभ्यारण्य बिल्कुल कैथल में है, ठीक है। नाहर वन्य जीव अभ्यारण्य आपका झज्जर में नहीं है, ठीक है, नाहर वन्य जीव अभ्यारण्य झज्जर में नहीं है। ए और बी यहाँ पे सही हो जाएंगे, सी में दिए हुए हैं तो आपका सी नंबर ठीक हो जाएगा, एक और दो। अठारह सौ सत्तानवे की क्रांति के नायक अब्दुल रहमान खां संबद्ध थे बहादुरगढ़ से, झज्जर से, फर्रुख खान, फर्रुखनगर से या फिर यमुनानगर से। अठारह सौ सत्तानवे की जो क्रांति हुई थी उसके नायक थे, ठीक है, अब्दुल रहमान खास संबंधित थे, बहादुरगढ़ से संबंधित रखते थे, झज्जर से या फर्रुखनगर से या फिर यमुनानगर से, आपको ये बताना है। तो ये झज्जर से संबंधित है, ठीक है, झज्जर से, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ध्यान रख लेना, नाम से अब्दुल रहमान खान। महिला खिलाड़ी को विवाह के अवसर पर मुख्यमंत्री विवाह विवाह शगुन योजना के तहत दी जाने वाली राशि, ठीक है, जो महिला होती, महिला खिलाड़ी होती हैं तो मुख्यमंत्री के द्वारा शगुन में दी जाती है ये राशि, तो आपको बताना कितनी दी जाती है, ग्यारह हज़ार, इक्कीस हज़ार, इकतीस हज़ार रुपये, इक्यावन हज़ार रुपये, ठीक है। ईजिली याद हो जाएगा भाई क्वेश्चन, महिला खिलाड़ी को उस विवाह के अवसर पर दी जाती है, ठीक है, किसको, महिला खिलाड़ियों को, ठीक है, तो ये, ये दी जाती है इकतीस हज़ार, ध्यान रख लेना। उसके बाद चलते हैं भाई <clears throat> क्वेश्चन आपका नेक्स्ट, हरियाणा की मंत्री परिषद में न्यूनतम सदस्य हो सकते हैं, न्यूनतम सदस्य दस, बारह, चौदह या फिर छः। तो देखो इसका जो राइट आंसर रहेगा बारह सदस्य न्यूनतम हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है भैया आपका, निम्नलिखित में से हाफेड के बारे में कौन सा सही है? यह कृषि उत्पादों का संग्रह करता है, यह कृषि उत्पादों का विपणन करता है, यह कृषि आदनों की पूर्ति करता है। तो यहाँ पे आपके तीनों ही सही हैं, ठीक है, ये तीनों ही करते हैं, तो डी में है तीनों ही, तो तीनों ही कर देना। 82 नंबर क्वेश्चन है, हरियाणा में कहाँ नगर वन विकसित किए जा रहे हैं? मुरथल, सोहना, यमुनानगर, हांसी। तो ये मुरथल में किए जा रहे हैं, ठीक है, नगर वन आपके विकसित। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं भाई, एयर शटल सेवा की शुरुआत हरियाणा के किस शहर में की गई एयर शटल की? हिसार, करनाल, रोहतक, अंबाला। तो बताइए राइट आंसर इसका क्या रहेगा 83 का, तो हिसार में है ये, ठीक है, हिसार में हो जाएगा। हरियाणा साहित्य अकादमी के अध्यक्ष डॉक्टर कुमुद बंसल है, डॉक्टर अशोक बत्रा या फिर श्री राणा ओबरा राय, श्री मनोहर लाल खट्टर, ठीक है, बताइए इनमें से राइट आंसर क्या रहेगा। 84 नंबर का क्वेश्चन है, देखो इसका जो आंसर रहेगा वो है श्री मनोहर लाल, ठीक है, साहित्य अकादमी के अध्यक्ष हैं ये। मिंटी अग्रवाल के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। हरियाणा की मूल निवासी मिंटी अग्रवाल जो है भारतीय वायुसेना से से स्क्वाड्रन लीडर है, बिल्कुल है भाई, ठीक है। वह युद्ध सेवा मेडल प्राप्त करने वाली पहली महिला भी है। तो 85 में दोनों ही होंगे, दोनों आपके 85 नंबर में डी में है, ठीक है, एक और दो दोनों सही हो जाएंगे, तो ये वाला सही हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं, प्राचीन भवानी अम्बा माता मंदिर उपस्थित है जींद, अम्बाला, सोनीपत, कुरुक्षेत्र, तो अम्बाला में है, अम्बा से अम्बाला कर लेना। निम्नलिखित जन 2020, ठीक है, ये 2021 का पेपर है, शायद 2021 का है।
नहीं 2020 वाला है, देख लेते हो एक बार मैं, ये 2020 का पेपर है भाई। जनवरी 2020 में अधोलिखित, ये आपका करंट का क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है। 2020 में 2020 के ही करंट के क्वेश्चन आए हैं। अधोलिखित में से कौन सी नगर पालिका नगर परिषद के स्तर पर क्रमोन्नत किया है? रनिया, बेरी, झज्जर, सिरसी, सिरसी, सिरसा, ठीक है। 87 नंबर का आंसर जो रहेगा वो है आपका, ठीक है, बी, झज्जर में किया है, ठीक है, इसका बी हो जाएगा। उसके बाद चलते हैं एट्टी सेवन, सत्तावन, अठारह सौ सत्तानवे, एटी एट नंबर क्वेश्चन है। अठारह सौ सत्तानवे के विद्रोह के समय झज्जर का नवाब कौन था? अठारह सौ सत्तानवे जब विद्रोह हुआ था तो उस समय झज्जर का नवाब पूछा है कि कौन था, तो अब्दुल रहमान थे, सदरुद्दीन थे, नवाब समुद्दीन सुद्दीन थे या बिसारत अली थे। तो 88 का जो आंसर रहेगा वो रहेगा आपका अब्दुल रहमान खान, ठीक है। उसके बाद चलते हैं भैया आपके अशोक के टोपरा अभिलेख का मूल प्राप्ति स्थान अवस्थित है, अंबाला में जिले में है, कुरुक्षेत्र में है, यमुनानगर में या फिर कैथल में। तो इसका राइट आंसर बताइए क्या रहेगा। 89 नंबर क्वेश्चन है यहाँ पे, तो बी हो जाएगा यमुनानगर। सभी को पता होगा अशोक के टोपरा आपके यमुनानगर जिले में है, इसको पेपर सिटी भी कहा जाता है, गन्ना सबसे ज़्यादा यहीं पे पाए जाते हैं। महेंद्रगढ़ जिले से बहने वाली नदियाँ को पहचानना है आपको। अम्बुमती है, दोहन है, कसावटी, इंदौरी। तो यहाँ पे आपका दोहन और कसावटी हो जाएगा और ये आपका दो और तीन, दो और तीन बी में दिया हुआ है, ठीक है। ये आपके क्या है महेंद्रगढ़, महेंद्रगढ़ जिले में बहने वाली नदियाँ, उसमें आपने पढ़ा होगा तो ईजिली आप आंसर लगा दोगे, ठीक है। 81 नंबर क्वेश्चन है, कितने प्रशासनिक मंडल संभाग हैं? चार हैं, छः हैं, पाँच हैं या फिर सात हैं? तो छः हैं इसका राइट आंसर, ठीक है। बहुत अच्छे से कराया हुआ भाई, ध्यान से पढ़ लेना। हरियाणा में कितने प्रशासनिक मंडल संभाग हैं? छः हैं। 82 नंबर क्वेश्चन है भाई आपका, निम्नलिखित को सम्मिलित कीजिए। शैक्षणिक केंद्र दिए हुए हैं, इस तरफ आपको जिला दिए हुए हैं, ठीक है, आपको सम्मिलित करना है। तो आईआईटी आपकी कहाँ पे हो जाएगी भाई? आईआईटी आपकी, आपकी ये है सोनीपत में, ठीक है। आईआईएम, आईएम जो है आपकी रोहतक में है, ठीक है। एनआईडी आपकी जो है ये कुरुक्षेत्र में है, ठीक है। एनआईएफटी आपकी पंचकुला हो जाएगी। तो हमारा आ रहा है ए का हमने लगाया, ठीक है, ए का हमने दो लगाया था सोनीपत, और बी का हमने एक लगाया है, एन आई डी का हमने चार है कुरुक्षेत्र हो जाएगा, एन आई एफ टी का तीन हो जाएगा। तो हमारा बन रहा है ए का दो, बी का एक, सी का चार और आपका डी का तीन। तो इनमें से है ए का दो, बी का एक इसमें भी है, सी का चार, हाँ सी का चार इसमें है, तो आपका बी हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका राइट आंसर रहेगा। हरियाणा में कितने वन्यजीव अभ्यारण्य हैं? हरियाणा में वन्यजीव अभ्यारण्य पूछे हैं, दो हैं, तीन है, एक है, चार है। तो दो वन्यजीव अभ्यारण्य है, सभी को पता होगा, ठीक है। अबू शहर वन्यजीव अभ्यारण्य और सरस्वती वाला। हरियाणा में कितनी तहसीलें हैं?
इकहत्तर है, नाइन्टी थ्री, छिहत्तर या फिर सिक्सटी एट। तो इसका आंसर रहेगा नाइन्टी थ्री तहसीलें हैं भाई। हरियाणा का क्षेत्र जो पूर्व मध्यकाल में भंडानकों के प्रभाव क्षेत्र के अंतर्गत माना जाता है, रेवाड़ी, अंबाला, पानीपत, कुरुक्षेत्र। 85 नंबर क्वेश्चन यहाँ पे ये लास्ट में दिए होते हैं, 81 से 85, टेन, सॉरी, 81 से 90, ठीक है। तो टेन टेन क्वेश्चन आते हैं ना जीके के, तो इस तरह से प्रीवियस क्वेश्चंस के 81 से 90 क्वेश्चन, तो मैंने यहाँ पे इसी तरह से इनकी वीडियो बना दी थी, पिक क्लिक करके प्रीवियस क्वेश्चंस की पिक बुक है मेरे पास, तो वहाँ से तो 85 नंबर का जो आंसर रहेगा वो रेवाड़ी है, ठीक है। यहाँ पे इसका राइट आंसर रह जाएगा रेवाड़ी। उसके बाद चलते हैं, लाला मुरलीधर के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। कुछ कथन दिए हुए हैं, इन पर विचार करना है, ठीक है, इनके हिसाब से आंसर दिखाएंगे। उन्होंने अंबाला में वकालत की थी भाई, लाला मुरलीधर ने अंबाला में वकालत की थी, ठीक, पढ़ा है हमने, हमें पता है। उन्होंने मुंबई में आयोजित कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में भाग लिया था। बहुत ईजी पूछा है भाई लाला मुरलीधर के बारे में ये चीज़ें, ठीक है। तो 86 का दोनों ही हो जाएगा, 86 का तो दोनों है, बिल्कुल है, डी में है, दोनों ही सत्य है, एक और दो। के एम पी एक्सप्रेस मार्ग के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, दो दो तीन तीन क्वेश्चंस आपको दिए होंगे और वो आपको एक ही कूट में लगाने हैं। तो यह वेस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेस, एक्सप्रेसवे के रूप में जाना जाता है, या फिर के एम पी एक्सप्रेस मार्ग पर 5 नए शहरों का विकास किया जाएगा। तो 87 का जो आंसर रहेगा वो रहेगा आपका, ठीक है, डी, दोनों सही है, दोनों सही है भाई ये, ठीक है। के एम पी एक्सप्रेस मार्ग पर 5 शहरों का विकास किया जाएगा, किया जाएगा और वेस्टर्न पेरिफेरल एक्सप्रेस के रूप में भी जाना जाएगा। उसके बाद चलते हैं भाई, निम्नलिखित खिलाड़ियों में से किसने पुरुषों को 800 मीटर दौड़ में एशियाई खेल 2018 में स्वर्ण पदक जीता, किसने? तो जेमसन, जेनसन जॉनसन ने, मनजीत सिंह ने, अपर, अपरिंदर सिंह ने या फिर राकेश कुमार ने। तो बताइए राइट आंसर क्या रहेगा। 88 नंबर क्वेश्चन है, तो मनजीत सिंह ने, ठीक है। तो खिलाड़ी जो मनजीत सिंह थे 1800 मीटर दौड़ में एशियाई खेल 2018 में उन्होंने स्वर्ण पदक जीता था, मनजीत सिंह। गिद्ध संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र कहाँ पर है? देखो कितना इजी क्वेश्चन है और प्रीवियस क्वेश्चन है भाई, ठीक है। तो डी कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं भाई प्रीवियस क्वेश्चन, बिल्कुल अगर आप तैयारी कर रहे हो किसी भी एग्जाम की हरियाणा में, हरियाणा से रिलेटेड, तो Haryana gk के लिए प्रीवियस क्वेश्चन सभी पढ़ते हैं। प्रीवियस क्वेश्चन तो रटे पड़े होंगे, आप बस एग्जामों के प्रीवियस क्वेश्चन कर ले, जितने भी आपके एग्जाम आते हुए ना उनको आप कर लें, एक बुक में आपको ईजिली कवर हो जाएंगे, ठीक है। अगर आप कर लेते हो तो HTET के एग्जाम की में आपके ओवरऑल सिलेबस कवर हो जाता है। 10 नंबर की Haryana gk बहुत ही अच्छी आपकी हो जाएगी। बाकी 2-3 क्वेश्चन के लिए करंट अफेयर कर ले 2-1 महीना की, ठीक है। इस महीने इससे पहले महीने की ज़्यादातर 2-3 महीने के अंदर की ही आपके क्वेश्चन बना देगी। लास्ट 6 महीने की कर ले भाई। 89 नंबर क्वेश्चन, तो बाकी करंट अफेयर का कुछ कह नहीं सकते हम ज़्यादा।
क्या पूछ ले, कहाँ से पूछ ले, बहुत ज़्यादा सिलेबस हो जाता है। ये पक्का है जो आपकी क्वेश्चन आते हैं सात आठ नंबर के, वो आपके प्रीवियस क्वेश्चन से ही बन जाते हैं, बट करंट अफेयर से कहाँ से क्या पूछ ले, बट कोशिश करना चाहते हैं तो पढ़ लेना एक दो नंबर के लिए। बाकी मैं तो ये कहूँगी अपना प्रीवियस क्वेश्चन कर लें Haryana GK के लिए, और जो है करंट अफेयर ज़्यादा होती है तो उसके छोड़ें और अपना जो आपका सब्जेक्ट है, ठीक है, जो आपके बाकी सब्जेक्ट है उन पर ज़्यादा फोकस करें, जो आप कर भी पाओगे, आपके सिलेबस में कवर भी हो पाएंगे। निम्नलिखित में से कौन से जिले से सबसे कम शहरी जनसंख्या? मेवात है, महेंद्रगढ़ है, जींद है या फिर सिरसा है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा मेवात है, ठीक है। <clears throat> ये कह रहा है सबसे कम शहरी जनसंख्या, तो मेवात हो जाएगा, ठीक है। सबसे कम पढ़े लिखे लोग भी यहीं पर रहते हैं आपके मेवात में, और सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे गुरुग्राम में, सभी को पता होगा भाई, कुत्ते सबसे ज़्यादा, घोड़े सबसे ज़्यादा कहाँ पे है भाई? गुरुग्राम में, ठीक है। तो ये रहेगा। उसके बाद चलते हैं 81 नंबर क्वेश्चन है, हरियाणा की, हरियाणा की विधानसभा के उपाध्यक्ष डिप्टी मलिक स्पीकर हैं कुलदीप शर्मा, कंवरपाल, आर, आर के नादल या फिर संतोष यादव। हरियाणा की तेरहवीं विधानसभा के उपाध्यक्ष, उपाध्यक्ष डिप्टी स्पीकर 81 नंबर का हो जाएगा भाई संतोष यादव है, ठीक है। तेरहवीं विधानसभा के उपाध्यक्ष डिप्टी स्पीकर। तो एक सेकंड रुको, इसका आंसर देख लूँ मैं, इसमें थोड़ी सी कंफ्यूजन है मुझे, ठीक है। हरियाणा की तेरहवीं विधानसभा के उपाध्यक्ष, हाँ भाई ऑफिशियल आपका दिया हुआ बिल्कुल संतोष यादव हो जाएगी, ठीक है। तो इस तरह से करना है। हरियाणा की नदी जो राजस्थान के उद्गमित होती है, मारकंडा, साहिबी, घग्गर, सरस्वती। और देखो फ्रेंड्स, जो प्रीवियस क्वेश्चन है इनके आंसर दिए हुए हैं, ठीक है, वो भी ऑफिशियल आंसर की से मैच होके दिए हुए हैं। जिस तरह से एग्जाम में कोई क्वेश्चन बोनस दिया गया तो वो भी यहाँ पे शो किया गया है, जो आपकी आंसर की होती है ना, एक बॉक्स बना के उसमें उनके आंसर दिए हुए। ये practice question, practice previous question है मेरे पास, ठीक है, जिनकी प्रैक्टिस की जाती है। तो यहाँ पे इनको एक्सप्लेन नहीं किया गया है, आपको एक्सप्लेन कर पाओ, एनालाइज कर पाओ, इसलिए, ठीक है। आंसर आप मैच कर सकते हो कि आप आंसर गलत आ रहा है या फिर सही आ रहा है। तो ऑफिशियल आंसर की है, ऑथेंटिक आंसर बता रही हूँ एकदम से, ठीक है। और जो हमने पढ़ा है उन्हीं में से क्वेश्चन बन रहे हैं अभी तक। हरियाणा की नदी जो राजस्थान के उद्गमित होती है, डबल है लिख दिया इसमें, होती है, है। मारकंडा, साहिबी, घग्गर या फिर सरस्वती। 82 नंबर क्वेश्चन बिल्कुल प्रीवियस क्वेश्चन है, साहिबी नदी है ये, ठीक है। उसके बाद चलते हैं भाई 83 क्वेश्चन है, the technological institute of textile and science अवस्थित है गुरुग्रामा में, भिवानी, रोहतक या पंचकुला। 83 नंबर का बी हो जाएगा भाई, भिवानी में है ये टेक्नोलॉजिकल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्सटाइल।
2011 की जनगणना के अनुसार हरियाणा का जनसंख्या घनत्व है प्रति वर्ग किलोमीटर, ठीक है, प्रति वर्ग किलोमीटर बताना है। चार सौ अठहत्तर दिया है, पाँच सौ तिहत्तर या फिर तीन सौ पचासी या फिर तीन सौ पच्चीस। एट्टी फोर नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा बी, ठीक है, पाँच सौ तिहत्तर। हरियाणा का प्रथम आणविक ऊर्जा परियोजना स्थापित की जा रही है गोरखपुर में, काकरोई में, सांपला में या यमुनानगर में, ठीक है। तो 85 नंबर का क्वेश्चन ए हो जाएगा, गोरखपुर में की जा रही है आणविक ऊर्जा परियोजना स्थापित, ठीक है, तो आपकी गोरखपुर हो जाएगा। सन 2017 में हरियाणा सरकार ने प्रवासी हरियाणा दिवस की योजना कहाँ की थी? 2017 का क्वेश्चन है, ठीक है, सारे प्रीवियस क्वेश्चन भी आपका 18 का है, ठीक है, 18 का है। देखती हूँ मैं कौन से पेपर में आया था, ये टीजीटी का है भाई, ठीक है, टीजीटी में क्वेश्चन आया था 2000, मतलब ये करंट का क्वेश्चन बनेगा। अशोक विश्वविद्यालय Sonipat, kingdom of dream Gurugram, Pinjore garden, Panchkula Vigyan Bhawan New Delhi. 86 number का आंसर बताना है, तो इसका आंसर है किंगडम ऑफ ड्रीम गुरुग्राम, ठीक है, 2017 का। मठ जिसका बाबा मस्तनाथ ने जीर्णोद्धार किया और मुख्य केंद्र के रूप में चुना वह था कंसत्राती, अस्थल बोहर, पेहवा, जालंधर। मठ जिसका बाबा मस्तनाथ, ठीक है, पढ़ा है भाई, 87 का हो जाएगा यहाँ पे आपका अस्थल बोहर, ठीक है, अस्थल बोहर। बू अली, क्लिक कर देती हूँ मैं यहाँ पे, अस्थल बोहर। बू अली शाह का मकबरा अवस्थित है, बू अली शाह का हिसार में, यमुनानगर में, पानीपत में या जींद में? बू अली का पूछा है, तो इसका आंसर रहेगा आपका सी, पानीपत, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं भाई, पानीपत इसका राइट आंसर रहेगा। निमंकित स्थलों में से कहाँ एक राष्ट्रीय उद्यान अवस्थित है? सुल्तानपुर, भिंडावास, नहान, नहान, नहारे, अब्बू शहर, ठीक है। 89 नंबर क्वेश्चन, नहान, नहार हो जाएगा ये। 89 नंबर का आंसर रहेगा यहाँ पे सुल्तानपुर, ठीक है, आंसर आपका सुल्तानपुर रहेगा, ए नंबर। इकतीसवें सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय हस्तशिल्प मेले में सहभागी राष्ट्र था, सहभागी राष्ट्र पूछा है भाई, इकतीसवां जो सूरजकुंड मेला था उसका हस्तशिल्प मेले का सहभागी राष्ट्र है, ठीक है, सभी को पता होगा जब मिस्र था आपका इकतीसवें सूरजकुंड मेले में, ठीक है। ये क्वेश्चन तो आपके, आप अगर न्यूज़पेपर पढ़ते हो डेली तो वहाँ से भी कवर हो जाएंगे। तो आज के क्वेश्चन में इतने ही, जो बचे हुए हैं नेक्स्ट पार्ट में आ जाएंगे भाई। ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस करूंगी, एक दो वीडियोस में भी कवर कराने की कोशिश करूंगी। PRT, TGT, PGT सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, कर लेना, ठीक है। वीडियो कैसी लगी सभी को कमेंट करना है, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है, अपना एनालाइज कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा प्रीवियस क्वेश्चंस कीजिए, आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। All the best for exam. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।